Radhe Radhe doston, housie things में आपका स्वागत है। आज हम आपको लड्डू गोपाल के लिए ये सुंदर सी ड्रेस बनाना बताएंगे। इसमें हमने चोली थोड़ी अलग तरह से बनाई है, तो वीडियो पूरा देखें। और हमने एक से लेकर दस नंबर तक लड्डू गोपाल के लिए ये साइज चार्ट बनाया है, इसलिए वीडियो को स्किप ना करें। तो वीडियो शुरू करते हैं। आज हम लड्डू गोपाल के लिए ड्रेस बनाना बताएंगे। उसके लिए हमने ये दस नंबर सिलाई ली है और ग्रीन और पिंक कलर की लच्छी वाली ऊन ली है। अब हम ग्रीन कलर की ऊन से फंदे डालेंगे, तो फंदे हमें सादा ही डालने हैं। हम इस तरह से डालेंगे। सिलाई को हमने पैर में फंसाया है और इसको ऐसे रख के इस तरह से निकालेंगे। एक, दो, तीन, चार। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे जाके क्लिक कर दें, जिससे कि हमारे वीडियो का आने वाला नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए हम आपको इसमें अठहत्तर फंदे डाल के दिखाते हैं। इसमें हमने अठहत्तर फंदे डाल लिए हैं। अब हम इसको इस तरह से उल्टा उल्टा बुनेंगे, इस तरह से। इसके साथ हम इसको भी लगाते जाएंगे, जिससे कि फंदे ना निकले। उसके बाद हम इसको कट कर देंगे। इसे हमें ऐसे ही उल्टा उल्टा बुनना है। उल्टे तरफ से भी उल्टा बुनेंगे और सीधे तरफ से भी उल्टा बुनेंगे। उल्टा बुनते हुए इसको हम बनाएंगे। इसमें हमें तीन सिलाई बुननी है। ये पहली सिलाई है, दूसरी सिलाई भी उल्टी बुनेंगे और अब हम तीसरी सिलाई भी उल्टी बुनेंगे। चलिए तो हम इसको बुन के दिखाते हैं, फिर बताएंगे कि आगे हमें क्या करना है। इसमें हमने सिर्फ दो सिलाई उल्टी उल्टी बुनी है। तीसरी सिलाई में हम फंदे घटाएंगे। ऐसे तीन फंदों को हम एक साथ बुनेंगे इस तरह से। फिर से तीन फंदों को एक साथ बुनेंगे। इसमें हमें तीन तीन फंदे बुनने हैं इस तरह से, जिससे दो दो फंदे घट जाएंगे। ये सिलाई हम इसी तरह कंप्लीट करेंगे। तो चलिए हम आपको ये सिलाई कंप्लीट करके दिखाते हैं, फिर बताएंगे कि आगे हमें क्या करना है। ये फंदे हमने घटा दिए हैं। देखिए ये सिलाई हमने बुन ली है। अब हम चौथी सिलाई पर हैं, तो चौथी सिलाई हम ऐसे ही पूरी उल्टी उल्टी बुनेंगे इस तरह से। इन सभी फंदों को हम ऐसे ही उल्टा उल्टा बुनेंगे। तो चलिए बुन के दिखाते हैं, फिर बताएंगे कि आगे हमें क्या करना है।
उल्टी सिलाई हमने पूरी बना ली है। अब हम इसके सीधे तरफ आ गए हैं। तो यहाँ से हम ये दूसरे कलर की ऊन लगाएंगे, पिंक कलर की, और इसे भी हम ऐसे ही उल्टा उल्टा बुनेंगे। इस धागे को भी इसके साथ लगा इसे हम कट कर देंगे। इन दोनों धागों को भी साथ में ऐसे लगाते जाएंगे जिससे कि फंदे ना निकले। और इसे हम ऐसे ही उल्टा उल्टा बुनेंगे, दोनों तरफ से उल्टा उल्टा बुनते हुए इसे हमें लंबा करना है। फिर हम बताएंगे कि इसमें हमने कितनी सिलाई बुनी है। तो चलिए बुन के दिखाते हैं। इसमें हमने ग्यारह सिलाई बना ली है। अब हम इसके बारहवीं सिलाई पर फंदे घटाएंगे। तो ऐसे दो फंदों को हम एक साथ बुनेंगे इस तरह से। जो फंदा आएगा उसे इसमें लेंगे, फिर से दो फंदों को एक साथ बुनेंगे। इस तरह हम ये सारे फंदे घटा देंगे। चलिए तो ये सिलाई हम आपको कंप्लीट करके दिखाते हैं, फिर बताएंगे कि आगे हमें क्या करना है। इसके फंदे हमने घटा दिए हैं। ये हम तीन नंबर लड्डू गोपाल के लिए बना रहे हैं। अब हम आपको बताएंगे एक से दस तक। जीरो नंबर में छत्तीस फंदे डालने हैं और पाँच सिलाई बुननी है। एक नंबर में चौवन फंदे डालकर सात सिलाई बुननी है। दो नंबर में छियासठ फंदे डालकर नौ सिलाई बुननी है। तीन नंबर में अठहत्तर फंदे डालकर ग्यारह सिलाई बुननी है। चार नंबर में नब्बे फंदे डालकर तेरह सिलाई बुननी है। पाँच नंबर में एक सौ आठ फंदे डालकर पंद्रह सिलाई बुननी है। छः नंबर में एक सौ छब्बीस फंदे डालकर सत्रह सिलाई बुननी है। सात नंबर में एक सौ एक सौ पचास फंदे डालकर इक्कीस सिलाई बुननी है। आठ नंबर में एक सौ चौहत्तर फंदे डालकर पच्चीस सिलाई बुननी है। नौ नंबर में एक सौ अंठानवे फंदे डालकर उनतीस सिलाई बुननी है। दस नंबर में दो सौ बाईस फंदे डालकर पैंतीस सिलाई बुननी है। सबसे पहले हम इसमें फंदे डालेंगे। फंदे डालने के बाद तीन दो सिलाई हम उल्टी उल्टी बनाएंगे। तीसरी सिलाई में तीन तीन फंदे घटाएंगे, तीन फंदे का एक बुनेंगे। उसके बाद एक सिलाई हम उल्टी उल्टी बुनेंगे। फिर हम अगली सिलाई में ऊन चेंज करेंगे। जहाँ से हम ऊन चेंज करेंगे वहाँ से हमें इसमें ये सिलाइयाँ बनानी है। पाँच जीरो नंबर में पाँच, एक नंबर में सात, दो नंबर में नौ, इसी तरह हम बनाएंगे। हम इसमें फंदे उठाएंगे। तो फंदे उठाने के लिए हम इसको ऐसे इस तरह से रखेंगे और इसमें फंदे काउंट ऐसे करेंगे। बारह फंदे उठाने हैं तो छः हम इधर उठाएंगे और छः इधर। टोटल हमें बारह फंदे उठाने हैं। तो यहाँ से हम काउंट करेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। तो यहाँ से हम फंदे उठाएंगे। सिलाई को इस तरह से रखेंगे। इसमें हम ये ग्रीन कलर की ऊन लगाएंगे इस तरह से, और फंदे के ऊपर हमें ऐसे फंदे उठाने हैं। ये फंदे उठाना बहुत ही इजी है। इस तरह से हम इसमें बारह फंदे उठाएंगे। चलिए तो हम आपको इसमें फंदे उठा के दिखाते हैं, फिर बताएंगे कि आगे हमें क्या करना है। इसमें हमने बारह फंदे उठा लिए हैं। अब हम इसको ऐसे उल्टा उल्टा बुनेंगे इस तरह से, दोनों तरफ से इसे उल्टा उल्टा बुनना है। चलिए पहले हम ये सिलाई कंप्लीट करके बताते हैं। पहली सिलाई उल्टी उल्टी बना ली है, अब दूसरी सिलाई भी हम ऐसे उल्टी उल्टी बुनेंगे। उसके बाद इसमें हम दूसरे कलर की ऊन लगाएंगे। एक एक धारी हमें बनानी है, मतलब दो दो सिलाई एक ऊन से बुननी है। इसमें हमने बारह फंदे उठाए हैं तो बारह सिलाई बुनेंगे। इस तरह आप किसी भी साइज में जितने फंदे उठाएं उतनी सिलाई बुननी है। चलिए हम अभी आपको बताते हैं। जीरो नंबर में छः फंदे उठाकर छः सिलाई बुननी है। एक नंबर में आठ फंदे उठाकर आठ सिलाई बुननी है। दो नंबर में दस फंदे उठाकर दस सिलाई बुननी है। तीन नंबर में बारह फंदे उठाकर बारह सिलाई बुननी है। चार नंबर में चौदह फंदे उठाकर चौदह सिलाई बुननी है। पाँच नंबर में सोलह फंदे उठाकर सोलह सिलाई बुननी है। छः नंबर में अठारह फंदे उठाकर अठारह सिलाई बुननी है। सात नंबर में बीस फंदे उठाकर बीस सिलाई बुननी है। आठ नंबर में चौबीस फंदे उठाकर चौबीस सिलाई बुननी है। नौ नंबर में अट्ठाईस फंदे उठाकर अट्ठाईस सिलाई बुननी है और दस नंबर में बत्तीस फंदे उठाकर बत्तीस सिलाई बुननी है। अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना हो तो ले सकते हैं। इसमें हमने बारह सिलाई बुन ली है। अब तेरहवीं सिलाई में हम फंदे घटाएंगे। तो ऐसे दो फंदों को हम एक साथ बुनेंगे। जो फंदा आएगा उसे इसमें लेंगे, फिर से दो फंदों को एक साथ बुनेंगे। इसी तरह हम ये सारे फंदे घटा देंगे। इसके ये फंदे घटा दिए हैं। अब इसको थोड़ा सा ऐसे ढीला करेंगे, धागा कट करके इधर हम नॉट लगाएंगे। ये चोली के लिए इतना पीस रेडी हो गया है। अब हम घेर बनाएंगे। घेर बनाने के लिए हमने इसे इतना बना लिया है। इसमें हमने एक सौ पैंसठ फंदे डाले थे, दो सिलाई उल्टी उल्टी बुनी है, तीसरी सिलाई पर हमने ये फंदे घटा दिए हैं और चौथी सिलाई हमने उल्टी बुनी है। अब पांचवी सिलाई पर अब हम ऊन चेंज करेंगे, पिंक कलर की ऊन लगाएंगे। फिर दो सिलाई हम पिंक कलर से बुनेंगे, दो ग्रीन से, दो पिंक से, दो ग्रीन से। इस तरह इसमें हमें पंद्रह सिलाई बुननी है।
इस धागे को भी इसके साथ लगाएंगे जिससे कि इसके फंदे ना निकलें और इसे हम उल्टा उल्टा बुनेंगे। चलिए बुन के दिखाते हैं, फिर बताएंगे कि आगे हमें क्या करना है। इसमें जीरो नंबर में हमने नब्बे फंदे डाले हैं घेर में, फिर दो सिलाई उल्टी उल्टी बुनी है जैसे हमने इसमें बुनी है। तीसरी सिलाई पर फंदे घटाए हैं, उसके बाद हमने नौ सिलाई और बुनी है। इसी तरह सब में करेंगे। एक नंबर में 120 फंदे डालकर 11 सिलाई बुनेंगे, दो नंबर में 150 फंदे डालकर 13 सिलाई बुनेंगे, तीन नंबर में एक सौ पैंसठ फंदे डालकर 15 सिलाई बुनेंगे, चार नंबर में 180 फंदे डालकर 17 सिलाई बुनेंगे, पाँच नंबर में 210 फंदे डालकर 19 सिलाई बुनेंगे, छः नंबर में 240 फंदे डालकर 21 सिलाई बुनेंगे, सात नंबर में 270 फंदे डालकर 25 सिलाई बुनेंगे, आठ नंबर में 300 फंदे डालकर 29 सिलाई बुनेंगे, नौ नंबर में 360 फंदे डालकर 33 सिलाई बुनेंगे और 10 नंबर में 390 फंदे डालकर उनतालीस सिलाई बुनेंगे। अगर आपको इसका स्क्रीनशॉट लेना हो तो ले सकते हैं। इसमें हमने 15 सिलाई बुन ली है और ये धागा कट कर दिया है। अब हम इधर ये फंदा सेपरेट कर देंगे, इन दोनों धागों को सुई में डालेंगे। इधर हम ये फंदे में ऐसे नॉट लगाएंगे जिससे कि ये फंदे निकले नहीं, और ये दोनों धागे हम इधर अंदर कर देंगे इस तरह से। अब इसे हम कट कर देंगे। अब हम डोरी बनाएंगे। अगर आप क्रोशिए से डोरी बनाना चाहते हैं तो क्रोशिए से बना सकते हैं, वरना इस तरह आप हाथ से भी बना सकते हैं। ऐसे नॉट लगाएंगे इसको इस तरह से करके, और ऊपर वाले धागे को हमें इस लूप के अंदर ऐसे खींचना है इस तरह से। इस तरह ये चैन स्टिच बन जाएगी। चलिए तो बना के दिखाते हैं। हमने ये डोरी बना ली है। अब हमें इसमें ऐसे सारे फंदे हम इसी डोरी में उतार लेंगे।
इस तरह से। इसमें हमने डोरी डाल ली है और पीछे मोती बांध दिए हैं, जिससे कि इसके फंदे ना निकलें। अगर एक इस तरह से करेंगे तो इसमें हमें कुछ नहीं करना है, सिर्फ इस तरह से पीछे डोरी खींचकर बांधनी है। अब हम आपको चोली सिलना बताएंगे। सबसे पहले हमने सुई में ये धागा डाल लिया है इसी कलर का। अब इसको हम इस तरह से फोल्ड करेंगे ऐसे, और इधर ऊपर सिलाई लगाएंगे। इसको थोड़ा हम इधर करेंगे जिससे कि ये सीधे सामने निकले नहीं नॉट, इस तरह से। और ऐसे अंदर की तरफ हम सिलाई लगाएंगे। चलिए सिलाई लगा के दिखाते हैं। इसमें हमने सिलाई लगा ली है। अब धागा हम थोड़ा इधर करेंगे इस तरह से, उसके बाद हम इसको कट करेंगे। ये देखिए हमारी कैप बन गई है। अब हम लड्डू गोपाल को इस तरह से पहनाएंगे, इस तरह से, और इसको हम ऐसे फोल्ड करेंगे और इधर सिलाई लगाएंगे, और ऐसे ही हम इधर फोल्ड करके इधर सिलाई लगाएंगे। चलिए इसमें हम सिलाई लगा के दिखाते हैं इस तरह से। ये हमने इसमें ग्रीन कलर का धागा लिया है जिससे कि दिखे नहीं। इस तरह से इसमें हम सिलाई लगाएंगे, नॉट को अंदर करेंगे। इसमें एक साइड हमने ये सिलाई लगा दी है। जब हम एक साइड सिलाई लगा लेंगे तो फिर से हम इस तरह से पहना के देखेंगे इस तरह से। आप किसी भी साइज में बनाएं, इसी तरह से सिलाई लगानी है।
अब हम दूसरी साइड भी ऐसे रखेंगे और अब हम इधर सिलाई लगाएंगे, इसे निकाल लेंगे। हम इस साइड भी सिलाई लगाएंगे इस तरह से। ये ये हमारी ड्रेस बन गई है। तो सबसे पहले हम चोली पहनाएंगे। आप किसी भी नंबर में बना सकते हैं और इसे बनाना बहुत ही इजी है इस तरह से। अब इसको हम थोड़ा सा एडजस्ट कर देंगे इस तरह से। अब हम घेर पहनाएंगे। घेर में हमने फंदों में डोरी डाली है तो इसे भी हम आराम से एडजस्ट कर सकते हैं। ये देखिए हमारे लड्डू गोपाल कितने अच्छे लग रहे हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और शेयर करें। Thank you.